Hello everyone and welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? तो आज मैं फिर से आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आ चुकी हूँ जो कि है आम के अचार की रेसिपी। और इस अचार की खास बात यह है कि हम इसमें छोले का भी यूज़ कर रहे हैं, तो इसी वजह से आप ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट अचार होने वाला है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक पैन में एक चौथाई कप सौंफ ले लिया है, फिर एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने मेथी दाना लिया है, फिर एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा लिया है। और अब मैं इनको करीब पाँच मिनट तक लिए ड्राई रोस्ट कर लूँगी। जब इनसे बहुत ही अच्छा सुनहरी सी खुशबू आने लगे ना, बस तब तक हमें इन्हें रोस्ट करना है। फिर यहाँ पे एक बड़ा चम्मच और आधा चम्मच और मैंने खसखस लिया है और फिर उसको भी बस दो मिनट तक के लिए मैंने भून लिया। और अब मैं इन सबको ना बिल्कुल पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए साइड में रख दूँगी। तब तक मैंने दूसरा पैन लिया है और यहाँ पे मैंने आधा कप पूरी रात भीगे हुए छोले और फिर उसके बाद उन छोलों को मैंने थोड़ी देर धूप में दिखाया है, वो डाला और उनको पाँच से छः मिनट मैंने रोस्ट कर लिया और उन्हें भी ठंडा होने के लिए रख दिया। अब यहाँ पे मैंने एक ब्लेंडर लिया है और उसमें अब ये मैंने जो हमने रोस्ट करे थे सारे स्पाइसेस वो डाल दिए हैं और फिर इनका एक फ़ाइन पाउडर बना लिया है। बहुत ही ज़्यादा फाइन मत करना, हल्का हल्का दरदरा रहेगा ना तो अचार में बहुत ही बढ़िया अच्छा फ्लेवर आता है। अब यहाँ पे मैंने एक और पैन लिया है और यहाँ पे एक चौथाई छोटा कप यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाला है और इसको मैंने बस हीट कर लिया जिससे कि सरसों के तेल का जो कच्चा फ्लेवर आता है ना वो चला जाए। अब यहाँ पे मैंने चार छोटे कच्चे आम ले लिए हैं, इनके ऊपर से मैं काट रही हूँ और इन्हें अच्छे से मैं पूरी तरीके से छील लूँगी एक एक करके। तो यहाँ पे मैंने हमारे जो भी सारे आम थे ना उनको छील लिया है और अब मैं इनको कद्दूकस कर लूँगी। तो क्या हुआ ना कि मैं कद्दूकस करने लगी और मैं इनकी गुठली निकालना भूल गई, इसलिए मैंने अब इन्हें बाद में वापस से इनको बीच में से कट करके एक एक करके सारे आम की गुठलियाँ निकाल ली हैं। जब सारे आम की गुठलियाँ निकल जाएंगी तो अब हम सारे आम को अच्छे से कद्दूकस करके साइड में रख लेंगे। अब यहाँ पे मैंने सारे आम को एक एक करके कद्दूकस कर लिया था, तो अब इसको एक मैं बाउल में डाल रही हूँ। बाउल में डाल देने के बाद अब इसमें मैं एक बड़ा चम्मच लहसुन, एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैं अदरक का पाउडर, अगर आपके पास अदरक हो तो आप वो भी डाल सकते हैं कद्दूकस करके, एक छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच कलौंजी, और जो हमने जितना पाउडर पेस्ट उसका वो ब्लेंड करा था ना या ग्राइंड करा था वो सारा पाउडर अब मैंने इसमें डाल दिया है। फिर उसके बाद जो छोले हमने रोस्ट करे थे वो मैंने इसमें डाल दिए। फिर यहाँ पे मैं एक चौथाई कप इसमें नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने काली मिर्च डाली है और अब इन सारे मसालों, कच्चे आम और छोले को अच्छे से एकदम मैं मिला दूँगी।
अब जो हमारा तेल था ना वो एकदम ठंडा हो गया था। उसके बाद इसमें मैंने एक चौथाई छोटी चम्मच हींग डालकर मिला लिए और फिर अब इस तेल को मैं इस अचार में डाल रही हूँ। अब तेल को अचार में डाल देने के बाद अब सबको मैं बहुत ही अच्छे से मिला लूँगी। तेल से क्या होगा, जो जितने भी हमने मसाले डाले हैं ना वो आपस में अच्छी तरीके से मिल जाएंगे। अब यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर आ जाता है, बस इसीलिए मैंने डाला है। तो लीजिए, एकदम झटपट बनकर हमारा अचार तैयार है। अब जो ये अचार है ना, इसमें क्योंकि छोला मिला हुआ है तो इसलिए इसे आप जनरली पंद्रह या बीस दिन या एक महीने के बाद ही इसको खाना स्टार्ट करेगा, क्योंकि तभी जो हमारे छोले हैं ना वो एकदम अच्छी तरीके से गल जाएंगे और पक जाएंगे और जो हमारा कच्चा आम भी है ना वो भी बहुत अच्छे से सारे मसालों को अपने अंदर अच्छे से ले लेगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा इजी अचार है और यह आप अगर इसमें बिना हाथ डाले इस अचार को अगर आप यूज़ करोगे तो ये आपका सालों साल ये अचार चलता रहेगा। तो I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय।